आइए मान लेते हैं कि हमारे पास एक समीकरण है सात गुणे एक्स बराबर चौदह के। तो इस समीकरण को हल करने से पहले चलिए हम सीखते हैं कि एक समीकरण का वास्तविकता में अर्थ क्या होता है, एक समीकरण हमें क्या दर्शाता है। तो इसका वास्तविक अर्थ समझने के लिए चलिए हम इस समीकरण के बाईं पक्ष को लेते हैं। और अगर मैं बाईं पक्ष को ध्यान से देखूं तो यहाँ पर है सात एक्स जो दर्शाता है सात गुणा एक्स को। इसको मैं लिख सकती हूँ सात गुणा एक्स, एक्स को मैं इसी रंग में लिखूंगी, सात गुणा एक्स बराबर चौदह के। तो यहाँ अगर हम इन दोनों को देखें तो इनका मतलब समान ही है। सात एक्स को मैंने लिख दिया सात गुणा एक्स, जिसका अर्थ बराबर ही होता है। तो अब अगर आप इस समीकरण को देखें और मैं आपसे पूछूं कि x का मान क्या होगा, तो आप इसे मौखिक रूप से ही हल कर सकते हैं। अगर आपको सात का पहाड़ा आता है तो ये तो बहुत ही आसान सी बात होगी कि कितने गुणे सात बराबर होता है चौदह के। तो चलिए हम सात का पहाड़ा पढ़ना शुरू करते हैं। सात एक कम होता है सात, सात दूनी चौदह। तो यहाँ से अगर मैं देखूं, अगर मैं x के स्थान पर दो रखूं तो सात गुणा दो होता है चौदह के बराबर। यहाँ पे x का मान दो, यदि मैं x का मान दो रख देती हूँ तो मेरा ये समीकरण संतुष्ट हो रहा है। इसका अर्थ है कि x का मान दो के बराबर है, क्योंकि सात गुणा दो अथवा सात दूनी चौदह होता है। इसलिए आप बड़ी ही आसानी से कह सकते हैं कि यहाँ x का मान दो के बराबर होना चाहिए। खैर, ये बात तो तब हो गई जब हमारा ये समीकरण बहुत ही आसान सा है इस रूप का, सात गुणे x बराबर चौदह, और आप पहाड़ा पढ़ के यहाँ पे देख सकते हैं कि x का मान क्या होगा। लेकिन जिन समीकरणों को हम हल करेंगे आगे, उनकी कठिनाई, उनकी जटिलता थोड़ी बढ़ती जाएगी और तब आसान नहीं होगा हमारे लिए मौखिक रूप से हल कर पाना समीकरणों को। तो इसलिए हमें ये जानना बहुत आवश्यक है कि हम कौन सी विधि अपनाएं, हम कौन से नियम के अनुसार चलें कि हम एक समीकरण को नियमानुसार हल कर सकें। तो अब आगे हम सीखेंगे किसी भी समीकरण को नियमानुसार हल करना। तो चलिए एक समीकरण को नियमानुसार हल करने के लिए हम अपने इसी समीकरण से आरंभ करते हैं और हम इसको नियमानुसार हल करने की कोशिश करेंगे पहले। तो यहाँ अगर अब मैं इसको फिर से देखूं, सात गुणा एक्स बराबर चौदह, आप सोच रहे होंगे कि यहाँ मैंने गुणन का चिन्ह नहीं लगाया और फिर भी मैं बार बार इसे सात गुणे एक्स कह रही हूँ। तो मैं आपको बता दूं कि बीज ganit में हम अक्सर जो गुणन का चिन्ह होता है उसका उपयोग नहीं करते हैं, और इसका कारण यह है कि अगर मैं इस समीकरण को ऐसे लिखूं सात गुणे एक्स बराबर चौदह, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर गुणन का चिन्ह और x का जो चिन्ह है ये आपस में बहुत ही बराबर हैं और ये भ्रम पैदा कर सकता है। पढ़ने वाला सोच सकता है कि ये सात गुणा गुणा चौदह है, या फिर वो सोच सकता है कि ये सात एक्स एक्स बराबर चौदह के है। इसलिए बीज ganit में अक्सर हम गुणन चिन्ह का प्रयोग नहीं करते। और यदि मैं चाहूं तो मैं गुणन के स्थान पर एक बिंदु का प्रयोग कर सकती हूँ। ये बिंदु को मैं सात और एक्स के बीच में रखूँगी और प्रायः हम इस बिंदु का प्रयोग भी नहीं करते और गुणन को दर्शाने के लिए हम किसी भी चर के आगे बस वो संख्या लिख देते हैं या फिर कोई दूसरा चर लिख देते हैं। और इस प्रकार से जब हम कोई भी जब हम कोई भी चर और संख्या लिखते हैं तो उसका मतलब होता है गुणन। जैसे कि यहाँ पर सात एक्स दर्शाता है सात गुणा एक्स को। क्योंकि अब हम चर्चा कर रहे हैं किसी भी समीकरण की नियमानुसार हल करने की प्रक्रिया को, तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि सात एक्स बराबर होता है सात गुणे एक्स के, अथवा यदि मैं एक्स को सात बार जोड़ दूँ, और हम जानते हैं कि गुणन बार बार जोड़ने की प्रक्रिया ही होती है, तो यदि मैं x को सात बार जोड़ूं तो मुझे सात एक्स प्राप्त होगा। तो इसकी चलिए हम कल्पना करते हैं और इसको इस प्रकार से ना लिख के हम इसको चित्रों के माध्यम से अब लिखने की कोशिश करेंगे। तो सात एक्स का जैसा हमने अर्थ अभी देखा, इसका मतलब होता है x को सात बार जोड़ना। तो यहाँ मैं x को सात बार योग के रूप में लिखूंगी, x धन x धन x धन x धन x धन x। यहाँ मैंने x को सात बार जोड़ दिया, एक दो तीन चार पाँच छः सात, जी हाँ यहाँ सात एक्स है, ठीक है, और ये बराबर है चौदह वस्तुओं के। तो यहाँ से मैं कह सकती हूँ कि हमारा सात एक्स जो है ये बराबर है चौदह चीज़ों के। एक, यहाँ पे मैं इन चौदह चीज़ों को इस गोले से दर्शा रही हूँ ताकि इसकी कल्पना करना आपके लिए आसान हो। तो यहाँ पर हम चौदह चीज़ें बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, ठीक है। तो यहाँ से आप कह सकते हैं कि हमारा ये समीकरण ये बराबर है हमारे इस समीकरण के। ये भी एक समीकरण को दर्शाने का एक तरीका है। यहाँ हम दर्शा रहे हैं सात एक्स बराबर चौदह के। आशा है आप इसे समझ पा रहे हैं और इस चिन्ह को मैं यहाँ से हटा देती हूँ, ठीक है। तो आप यहाँ से समझ सकते हैं कि ये जितने भी कथन मैंने लिखे हैं एक समीकरण के रूप में, ये आपस में तुल्य हैं, इन सभी का मतलब एक ही है। तो चलिए हम बात कर रहे थे नियमानुसार समीकरणों को हल करने की। तो इसके लिए पहले मैं अपना ये वाला समीकरण ही ले लेती हूँ, यहाँ से मैं इसको हटा देती हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर है हमारे पास सात गुणा एक्स बराबर चौदह, और यहाँ मैं आपको बताना चाहूंगी कि सामान्य तौर पर जब भी भी हमारे पास एक समीकरण के एक पक्ष में एक चर होता है जिसका कि गुणन एक स्थिरांक से हुआ होता है, तो हम उसे हल करने के लिए समीकरण के दोनों पक्षों में उसी गुणांक से विभाजन करते हैं। इसका अर्थ हुआ कि यदि मैं इस समीकरण के इस पक्ष में सात से विभाजन कर रही हूँ तो मुझे इस पक्ष में भी सात से विभाजन करना होगा। और ऐसा हम क्यों करते हैं?
क्योंकि शुरुआत में हमने माना था कि सात एक्स है बराबर चौदह के, और यदि मैं किसी एक पक्ष में एक क्रिया करती हूँ और दूसरे पक्ष में वो क्रिया नहीं करती हूँ तो दोनों पक्षों की समानता में प्रभाव पड़ेगा, दोनों पक्ष समान नहीं रह जाएँगे। तो इनकी समानता को बरकरार रखने के लिए मैं किसी भी पक्ष में यदि कोई क्रिया करूँगी तो वही क्रिया मैं उस समीकरण के दूसरे पक्ष में भी करूँगी। ये करना बहुत ही आवश्यक है। तो यहाँ से मैं कह सकती हूँ, अब हम अगर इस समीकरण को हल करना प्रारंभ करें तो हम जानते हैं कि यदि मैं एक संख्या का गुणन और विभाजन करती हूँ दूसरी संख्या में तो हमारे पास वही संख्या शेष बच जाती है। इसका अर्थ है कि सात सात में एक बार जाएगा और मेरे पास यहाँ मात्र x बचेगा। तो यहाँ से मैं लिख लूँगी x, इस पक्ष में सात और सात आपस में कट गए और ये बराबर होगा चौदह बटे सात के। और चौदह बटे सात कितना होता है? चौदह में सात कितनी बार जाता है? दो बार। सात दूनी चौदह होता है, जैसा हमने यहाँ देखा था। तो यहाँ से x का मान आ गया दो के बराबर, जैसा कि हमने इसको मौखिक रूप से हल किया था। ये तो हमारे नियमानुसार हल करने की प्रक्रिया हो गई, लेकिन इसकी संकल्पना करने के लिए चलिए हम अपने इस समीकरण को देखते हैं। जैसा कि हमने यहाँ देखा था, हम दोनों पक्षों को सात से विभाजित कर रहे हैं, तो इसी प्रकार से मैं इस समीकरण में दोनों पक्षों में सात से विभाजन करूँगी। और सात से विभाजन करने का अर्थ है कि मैं इन दोनों पक्षों को सात के समूह में बांट दूँगी, सात समूह में बांटूँगी और मेरे पास छोटे-छोटे सात समूह मौजूद होंगे और मुझे छोटे-छोटे खंड सात खंड मिल जाएँगे। तो यदि मैं यहाँ पर ये जो हमारा बायां पक्ष है इसको सात बराबर खंडों में बांटूं तो मैं कैसे बांट सकती हूँ? ये हो गया एक खंड, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। हम देख सकते हैं कि प्रत्येक खंड में मेरे पास एक एक्स है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। अर्थात मैंने सात एक्स को बराबर बराबर सात खंडों में बांट दिया है। अब क्योंकि ये प्रक्रिया मैंने बाईं ओर करी है समीकरण के, तो इसी चीज को मैं दाईं ओर भी करूँगी, क्योंकि हमें अपने समीकरण की समानता को बरकरार रखना है। तो चलिए हम अपने दाईं ओर को भी सात बराबर खंडों में बांट देते हैं। ये हो गया एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। यहाँ पे भी मैंने सात खंडों में बांट दिया है अपने दाईं पक्ष को, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि बाईं पक्ष में हर एक खंड में एक एक्स है और दाईं पक्ष में हर एक खंड में हमारे पास दो गोले हैं। और जैसा कि हम जानते हैं कि शुरुआत में ये दोनों पक्ष आपस में बराबर थे और यदि ये दोनों पक्ष बराबर हैं तो ये जो छोटे-छोटे सात खंड हैं ये भी आपस में बराबर होंगे। मेरे कहने का मतलब है कि ये एक खंड जो है मेरे पास x का, ये बराबर होगा यहाँ पर एक खंड के, इस खंड के, और समान रूप से ये जो दूसरा खंड है ये बराबर होगा इस खंड के, और इसी प्रकार से प्रत्येक x का एक खंड बराबर होगा दाईं पक्ष के प्रत्येक एक खंड से।
तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि एक खंड बराबर है दो गोलों के, इसको मैं यहाँ लिखती हूँ, x बराबर है दो गोलों के। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि x का मान आ गया दो के बराबर, जैसा कि हमने इस समीकरण में पहले ही निकाला था, x का मान है दो। आशा है कि आप इसकी संकल्पना कर पा रहे होंगे कि कैसे मैंने दोनों पक्षों में बराबर क्रियाएँ की हैं और ऐसा मैंने समता के लिए किया है और ऐसा करने के उपरांत जो मुझे विभिन्न तरीकों से उत्तर मिला है उसमें x का मान सदैव दो रहता है। तो यहाँ से हम सीख सकते हैं कि यदि मुझे एक समीकरण को हल करना है तो जो भी प्रक्रिया मैं समीकरण के एक पक्ष में करूँगी वही समान प्रक्रिया मैं उस समीकरण के दूसरे पक्ष में करूँगी, ताकि मेरे समीकरण की समता बनी रहे। तो चलिए अब हम कुछ और समीकरण हल करेंगे और इसका अभ्यास अच्छे से करते हैं कि किस प्रकार से हम समीकरणों के दोनों पक्षों में एक ही क्रिया कर सकते हैं। अब मैं दूसरा समीकरण लूँगी, तीन एक्स बराबर पंद्रह के। अब यहाँ पर मुझे इस समीकरण को हल करना है और आप इसे मौखिक रूप से भी कर सकते हैं जैसा कि हमने पिछले प्रश्न में किया था, किंतु मैं आपको प्रोत्साहित करूँगी कि आप स्वयं इस प्रश्न को नियमानुसार हल करने का प्रयास करें। तो जैसा कि हम इस समीकरण में देख सकते हैं, हमारे बाईं पक्ष में x का गुणा किया हुआ है तीन के साथ और x का मान निकालने के लिए हमें इस पक्ष में तीन से विभाजन करना होगा। यदि मैं तीन से विभाजन कर दूँ इस पक्ष का तो तीन और तीन आपस में कट जाएँगे और मेरे पास बचेगा एक x जो कि x के बराबर ही होता है। और हम जानते हैं कि यदि मैं एक पक्ष में कोई क्रिया कर रही हूँ तो मुझे समान क्रिया अपने दूसरे पक्ष में भी करना होता है। मुझे पंद्रह को भी तीन से विभाजन करना होगा। तो यदि मैं तीन को तीन से विभाजित करूँ तो मुझे क्या प्राप्त होगा? तीन जाएगा तीन में एक बार, यहाँ से मुझे मिला एक एक्स और ये बराबर होगा, यदि मैं पंद्रह का विभाजन करूँ तीन से तो कितना होता है? अगर हम तीन का पहाड़ा पढ़े, तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, तीन त्रिक नौ, तीन चौक बारह, तीन पचे पंद्रह, मतलब पंद्रह में तीन पाँच बार जा सकता है। यहाँ से हम कह सकते हैं कि एक एक्स को हम x भी लिख सकते थे, अर्थात x बराबर आया पाँच के। यहाँ से मेरे x का मान मुझे मिल गया जो कि है पाँच के बराबर। और अगर आप चाहें तो आप अपने इस उत्तर की जांच भी कर सकते हैं। यहाँ अगर मैं x के स्थान पर पाँच रखूँ तो मुझे क्या मिलेगा? तीन गुणे पाँच बराबर पंद्रह। हाँ, तो यहाँ से मुझे मिला पंद्रह बराबर पंद्रह, अर्थात हमारे इस बराबर के चिन्ह के दोनों पक्ष एक दूसरे के बराबर हैं, जो कि ये बराबर का चिन्ह वास्तव में दर्शाता है। ये तो एक तरीका हो गया इस समीकरण को हल करने का, और इसके अलावा भी कई तरीके हैं जिससे हम इस समीकरण को हल कर सकते हैं। उदाहरण के लिए मैं एक दूसरा तरीका लेती हूँ इसे हल करने का।
जो इस तरीके के काफ़ी समान है। अगर मैं लिखूं तीन एक्स बराबर पंद्रह, ये हमारा समीकरण हो गया पुनः। अब मुझे अगर इसे हल करना है तो क्या होगा यदि मैं दोनों पक्षों में एक बटा तीन से गुणन कर दूँ। यहाँ मैं यदि गुणन कर दूँ एक बटा तीन से इस पक्ष में और एक बटा तीन से इस पक्ष में, तो अब मुझे क्या प्राप्त होगा? जैसा कि हम जानते हैं कि एक बटा तीन गुणे तीन कितना होता है, एक बटा तीन गुणे तीन बराबर होता है एक के। यहाँ से फिर मुझे मिला एक एक्स, और पंद्रह गुणे एक बटा तीन कितना होता है, ये होता है बराबर पाँच के। तो हम देख सकते हैं कि पुनः मुझे अपना उत्तर वापस मिल गया। यहाँ से भी x का मान पाँच ही आ रहा है। तो हम कह सकते हैं कि तरीका हम चाहे जो भी प्रयोग करें, हमारा जो समीकरण है, जो हमारे समीकरण में चर का मान है, वो हमेशा बराबर आएगा और आप अपने उत्तर की जांच भी कर सकते हैं। ठीक है, ये तो हो गया एक उदाहरण। चलिए एक और उदाहरण लेते हैं। एक उदाहरण जो इससे थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है, लेकिन हम देखेंगे कि उसे कैसे हल करना है। यदि मैं लूँ दो वाई, अब मैं x नहीं ले रही, बहुत सारा x ले लिया हमने और ज़्यादातर बीजगणित में x का ही उपयोग होता है, तो अब हम y ले लेते हैं। तो यदि मैं लूँ दो वाई धन चार वाई, दो वाई धन चार वाई बराबर, ये बराबर है अट्ठारह के। तो अब हम इसे किस प्रकार से हल कर सकते हैं? हम्म, ये तो सोचने वाली बात है। मैं चाहती हूँ आप यहाँ पर रुकें और स्वयं सोचें कि इसका हल हम किस प्रकार से कर सकते हैं। ठीक है, अब अगर हम ध्यान से इस समीकरण को समझने का प्रयास करें तो हम कह सकते हैं कि इसके बाएं पक्ष को मैं पढ़ सकती हूँ दो गुणा कोई चीज धन चार गुणा कोई चीज बराबर है अट्ठारह के। तो दो वाई को मैं लिख सकती थी y धन y, यहाँ मैंने y को दो बार जोड़ा है जो कि दो वाई को ही दर्शाता है, और इसके अलावा मुझे इसमें चार वाई और जोड़ना है, यहाँ मुझे चार बार y को जोड़ना है। तो अगर मैं चार बार y को जोड़ूं तो मुझे क्या प्राप्त होगा? मुझे मिलेगा y धन y धन y धन y। यहाँ मैंने चार y जोड़ दिए दो y में, और ये बराबर है, ये पूरी संख्या बराबर है अट्ठारह के। तो अब यहाँ से हमारे पास एक समीकरण आया फिर से, और हमें यहाँ पर इसका हल निकालना है। तो अगर अब हम देखें बाईं ओर अपने पक्ष को, तो हम कह सकते हैं हमारे पास कुल कितने वाई हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। इसका अर्थ है हमारे पास छह वाई हैं बाईं पक्ष में जो बराबर है अट्ठारह के। यहाँ से इसको मैं लिख सकती हूँ ये बराबर है, ये कुल जो है कितने वाई हैं, ये हैं छह वाई, और ये बराबर है अट्ठारह के। यदि मैं इसको यहाँ लिखूं छह वाई बराबर अट्ठारह, तो हमें एक समीकरण मिल गया और इसको हल करना तो आप जानते ही हैं। तो इसे हल करने के लिए मैं पुनः दोनों पक्षों में छः से विभाजन कर दूंगी। यहाँ अगर मैं छः से विभाजन करूँ तो मुझे इस पक्ष में भी छः से विभाजन करना होगा। तो यहाँ से छः में छः जाएगा एक बार, तो मेरे पास बचा y बराबर, और हम जानते हैं छः त्रिक अट्ठारह, छः तिया अट्ठारह होता है, तो यहाँ से दाईं पक्ष में बचेगा तीन, तो यहाँ से मेरे पास आ गया y का मान बराबर तीन है। और समीकरणों की ये विशेषता है कि आप हमेशा अपना उत्तर जांच सकते हैं। तो चलिए हम देखते हैं कि क्या y बराबर तीन सही उत्तर है। तो इसके लिए हम यहाँ y के स्थान पर तीन रख देते हैं और देखते हैं कि हमें क्या प्राप्त होता है। तो यहाँ अगर दो गुणे y लिख दूं मैं, दो गुणे y की जगह मैं तीन लिख दूंगी, धन चार गुणे तीन, तो ये कितना होगा? दो गुणे तीन बराबर होगा छः के और चार गुणे तीन बराबर होगा बारह के, अर्थात इसका अर्थ है छः धन बारह और छः धन बारह होता है अट्ठारह के बराबर। जी हाँ, तो हमें जो ये उत्तर मिल रहा है ये सही है और ये हमारे इस समीकरण को संतुष्ट भी कर रहा है।